प्रिय दर्शकों नमस्कार, स्वागत है आपका श्री वैदिक ज्योतिष के यूट्यूब चैनल पर, जहां पर मैं संजय शर्मा स्वागत करता हूं आपका एक और नई वीडियो में, जिसमें आज हम आपको मिथुन राशि और लग्न वालों के जीवन से जुड़ी बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने वाले हैं, जिसमें उनके स्वभाव से जुड़ी, उनके जीवन से जुड़ी लगभग सभी बातें बताने का प्रयास करेंगे। वह क्या विशेषताओं को लेकर जन्म लेते हैं, साथ ही मिथुन राशि और लग्न वालों को क्या शौक होते हैं, क्या करना पसंद होता है और क्या उन्हें पसंद नहीं होता है, क्या विशेषताएं और क्या कमियां, इन सभी की चर्चा करने वाले हैं। तो अगर आप भी मिथुन राशि या लग्न के हैं या फिर मिथुन राशि या लग्न वालों के विषय में कुछ भी जानना चाहते हैं तो आप आज की इस वीडियो को ध्यानपूर्वक अवश्य देखते रहे। आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आज प्राप्त होने वाली है। आगे अन्य राशियों पर भी और अन्य लग्नों पर भी इसी प्रकार की आपको वीडियो मिलने वाली है। साथ ही मिथुन राशि वालों के जीवन से जुड़े अन्य रहस्यों का उद्घाटन भी हम आगे अवश्य से करने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी ही रोचक वीडियो आपको आगे भी इसी प्रकार मिलती रहेंगी। अब आइए ज्यादा विलंब नहीं करते हैं और बढ़ते हैं आज के विषय की ओर। सर्वप्रथम अगर हम मिथुन राशि को देखें तो मिथुन राशि बुध के अधीन आती है। बुध मिथुन राशि के स्वामी ग्रह होते हैं। इसके चलते बुध के समान ही जो गुण होते हैं वह इनके अंदर देखने को मिलते हैं। बुध राजकुमार ग्रह है, जिसके चलते इनके स्वभाव में भी आकर्षण क्षमता अधिक होती है। यह स्वयं भी किसी की ओर आकर्षित हो जाते हैं तो दूसरों को अपनी ओर भी आसानी से आकर्षित कर लेते हैं। सुंदरता पर विशेष ध्यान होता है। स्वयं भी सुंदर वस्तुएं, आकर्षक वस्तुएं अपने पास रखते हैं और स्वयं को भी सुंदर दिखाने का, आकर्षक दिखाने का ये प्रयास करते हैं। आकर्षण का गुण कुछ इस तरह का होता है कि वह इनके शरीर से भी, इनके बा-, बातों से भी, इनकी वाणी भी कुछ इसी प्रकार की होती है कि उसमें भी यह अपने एक तरह से उसे जाल ही कह सकते हैं कि उसके अंदर ये सभी को मंत्रमुग्ध कर देते हैं। अपनी बातों से कुछ ऐसा प्रभावित करते हैं कि सभी इनके साथ बंधे रहते हैं और जिससे भी मिलेंगे उससे उसके साथ ऐसा बॉन्डिंग बना लेंगे, ऐसा अटैचमेंट बना लेंगे जैसे उसे बहुत ही लंबे समय से जानते हो।
साथ ही यह सभी के साथ मिलजुल कर भी रहते हैं और कोशिश करते हैं कि सभी को साथ लेकर के चले। दूसरों का बुरा करना या अहित करना ऐसा इनका स्वभाव नहीं होता है। स्वभाव से पूरे ही धार्मिक होते हैं। धार्मिकता में भी इन्हें बड़ा आनंद आता है और उसमें भी कई बार यह देखने में आता है कि जो बड़े-बड़े साधु संत या विशेषकर कथावाचक होते हैं वह मिथुन लग्न या मिथुन राशि से प्रभावित होते हैं, क्योंकि इनके अंदर कुछ इस तरह के गुण, कला से जुड़े हुए गुण, ऐश्वर्य से जुड़े हुए गुण बहुतायत मात्रा में पाए जाते हैं। स्वभाव से दृढ़ संकल्पित होते हैं। अगर किसी एक कार्य में लग जाए तो उसे पूरा करके ही दम लेते हैं। मेहनती तो बहुत ज्यादा होते हैं। जब भी इनके मन मुताबिक कार्य होता है तो उसे बड़े ही आसानी से करते रहते हैं और उसमें आनंद लेते चलते हैं, क्योंकि बुध का प्रभाव होता है तो जब तक कार्य इनके अनुकूल चलता है इन्हें भी उसमें आनंद आता जाता है और यह उस कार्य को आनंद पूर्वक करते जाते और अपने इसी मेहनती स्वभाव के चलते स्वयं को सदैव किसी भी कार्य के लिए तैयार रखते हैं और स्वयं सज धज कर तो रहते ही है, तो कहीं पर जाना भी होता है तो इन्हें पुनः तैयार नहीं होना पड़ता है, क्योंकि नेचुरल स्वभाव ही इनका यही है कि स्वयं को टिप टाप रखते हैं। किसी भी कार्य में जाना हो, कोई भी कार्य करना हो तो उसके लिए ये तैयार है और अलग से कुछ नहीं करना पड़ता है। सभी को अपनी ओर आकर्षित करने का इनका सदैव प्रयास रहता है, फिर अपनी बातों से हो, अपने कार्यों से हो या किसी भी प्रकार से हो। आप कई लोगों को देखते होंगे जो कुछ दान करते हैं या धर्म करते हैं तो वह इस प्रकार करते हैं कि किसी को पता ना चले, परंतु मिथुन राशि और लग्न वालों के लिए ये बात लागू नहीं होती है। ये जो भी करना चाहते हैं उसमें यही प्रयास रहता है कि उससे इनका जो नाम है, इनसे जो लोग हैं वह दस लोग इनको जानने लगे, अधिक से अधिक इनका नाम फैले, इनका मान सम्मान बढ़े, यही इनका प्रयास होता है। और ये स्वयं भी दयावान होते हैं, दूसरों की सहायता करना, दूसरों की मदद करना, इसमें सदैव लगे रहते हैं और अच्छे राजनीतिकार होते हैं। मैनेजमेंट की क्षमता भी इनकी अभूतपूर्व होती है। किस प्रकार से किस कार्य को करके परिणाम शुभ लिया जा सकता है, दूसरों से अपना कार्य किस प्रकार निकाला जा सकता है, इसका गुण इन जातकों में या इन जातिकाओं में बहुतायत मात्रा में पाया जाता है।
साथ ही कुशल वक्ता होते हैं, भाषण देने में, कुछ भी बोलने में, अपनी बात सिद्ध करने में, भले ही फिर वो गलत हो, लेकिन अपनी बात को सिद्ध करने में इनके समान और कोई नहीं होता है। और बड़ा हो, इनके पास किसी चीज का ज्ञान हो या ना हो, कोई बड़ा व्यक्ति भी इनके सामने बैठा हो, लेकिन उसे भी अपने आत्मविश्वास से, अपनी बौद्धिक क्षमता से हराकर ही दम लेते हैं। और इनका यही गुण इन्हें सदैव आगे बढ़ाता है। अपना कार्य स्वयं करना जानते हैं, व्यापार में भी अपनी वाणी और मैनेजमेंट के द्वारा बहुत आगे बढ़ते हैं। और जीवन में जो भी प्राप्त करना चाहते हैं या जीवन में जो भी प्राप्त करते हैं वह सब भोग विलास और लग्जरियस से भरा हुआ होता है। आनंद और आनंद पूर्वक रहना, मस्त रहना, अपने सभी शौक को पूरा करना, घूमना फिरना, ये सब इनको पसंद होता है। और खर्चा करने पर जब ये आतुर होते हैं तो फिर उसकी गणना नहीं करते कि कितना खर्चा कर दिया। अपने शौक पूरे हो जाए उसके बाद की चिंता ये नहीं करते हैं। यही सब इनके जो स्वभाव को बहुत ही अभूतपूर्व और सबसे अलग बनाता है। कई बार ऐसे में यह भी देखने में आता है कि जब कभी थोड़े धन की समस्या चले या आर्थिक कुछ परेशानी आए, उसमें इन्हें थोड़ी परेशानी अवश्य हो जाती है, क्योंकि इनका स्वभाव कभी भी इस प्रकार का नहीं बना है कि इन्हें अपने आप को किसी प्रकार से परिवर्तित करना पड़े, या फिर ये जितना भोग विलास और सुख सुविधा चाहते हैं अगर वह इन्हें ना मिले तो इनका स्वभाव कुछ मात्रा में चिड़चिड़ा हो जाता है और थोड़ा इन्हें गुस्सा भी आने लग जाता है। वैसे इनके अगर गुस्से की बात करें तो बुध का प्रभाव होने से गुस्सा भी क्षणिक होता है, अर्थात अभी आपसे हो सकता है अच्छी तरह से बात कर रहे हो, लेकिन अगर थोड़ा ही गुस्सा आया तो ये स्वयं उसमें दो मिनट आपको कुछ बोलकर चले जाएंगे, लेकिन फिर भी कुछ ही समय बाद हो सकता है अगले दस मिनट बाद ही आपके पास आए और पुनः आपसे बात करने लग जाए। यह सब गुण इन जातकों में अवश्य से देखने में आता है। कोई भी चीज को लंबे समय तक याद नहीं रखते हैं। आपसे आज घुल मिलकर बात करेंगे, कभी गुस्सा हो भी गए तो पुनः आगे आकर स्वयं ही बात करने लग जाएंगे। और यही सब गुण इनके जो साथ में लोग होते हैं उनकी संख्या को दिनों दिन बढ़ाता चला जाता है। मित्रों की संख्या अधिक होती है और उनके बीच में भी ये विशेष पॉपुलर होते हैं। किस प्रकार किससे क्या बात करना है और किस प्रकार सबको अपने बीच जोड़कर रखना है, ये भली भांति जानते हैं। कई बार अपने से जो विपरीत लिंग होता है उसके प्रति इनका आकर्षण विशेष देखने में आता है, या कई बार इनके जो मित्र होते हैं उनकी संख्या में जो विपरीत लिंग होता है वो अधिक होते हैं। अर्थात अगर कोई लड़का है मिथुन लग्न या मिथुन राशि का, तो उनकी जो कह सकते हैं मित्र होंगे वो लड़कियां अधिक होंगी। इसी प्रकार इनका व्यक्तित्व होता है। शुक्र से विशेष प्रभावित होते हैं, इसलिए भोग विलास, आकर्षण क्षमता और जितने भी ऐश्वर्य होते हैं वह इनको अपनी ओर अधिक आकर्षित करते हैं और यही सब गुण इन्हें जीवन में आगे बढ़ाते हैं। स्वभाव में जैसा मैंने कहा कि परिवर्तन तो होते रहते हैं, लेकिन फिर भी सभी से मिलजुल कर रहते हैं और सभी को साथ लेकर चलते हैं। हंसी मजाक करना, सभी को प्रसन्न रखना, यही इनका विशेष गुण है और इसी गुण के चलते ये जीवन में अपने सभी कार्यों को बना सकते हैं। तो इसलिए अगर आप मिथुन लग्न या मिथुन राशि के हैं तो आपको ईश्वर ने सभी सुख भोगने के लिए जन्म दिया है और आप केवल इसी बात का ध्यान रखें कि आपका जन्म विशेष रूप से अन्य लोगों की सहायता करने के लिए, आप जो दयावान हैं उससे अन्य लोगों की मदद करने के लिए हुआ है। धार्मिकता जो आपके अंदर अधिक है उसके बल पर भी आप लोगों को अच्छा मोटिवेट कर सकते हैं। इसीलिए आपको भी यही कोशिश करनी चाहिए कि कभी भी अपने जीवन में अधिक चिंता ना करें। आपका मुख्य गुण जो बोलना है उसे ना छोड़े। अधिक से अधिक लोगों तक मिले, अधिक से अधिक लोगों से बातचीत करे। यही सब गुण आपको जीवन में विशेष सफलता भी देंगे और विशेष रूप से आगे भी लेकर जाएंगे, क्योंकि आपको जीवन में सुख और सुविधाएं अकस्मात ही अपनी ओर खींच लेंगी। आकर्षण क्षमता भी आपकी ऐसी है कि उससे कोई दूर नहीं रह सकता है और सभी आपके पासों में बंध जाएंगे और आप उसी से अपने कार्य बना सकते हैं। जीवन में मान सम्मान आपको बहुत ही श्रेष्ठ मिल जाता है। आपको बस थोड़ी मेहनत की ओर ध्यान देना चाहिए। कई बार थोड़ा आलस्यपन के कारण आप अपने कार्यों को कई बार छोड़ देते हैं या टाल देते हैं। अगर आप उसे ठीक रखते हैं, विशेषकर अपने पिता से संबंध अच्छे रखते हैं, तो आप देखेंगे कि आप अपने जीवन में जो भी ऊंचाइयां है, जो भी मान सम्मान है और जितना भी धन है वह सब प्राप्त कर पाएंगे और उसके बल पर जीवन में ऊंचाइयों के साथ ही जो भी आपके शौक है उन्हें भी पूरा कर पाएंगे। तो अगर आप मिथुन राशि और लग्न वाले हैं तो आज मैंने आपको आपके जीवन से जुड़ी बहुत ही रोचक जानकारी देने का प्रयास किया है। आगे भी ऐसी ही रोचक जानकारी आपके जीवन से जुड़ी विभिन्न प्रकार के रहस्य आपके जीवन से जुड़े बताने का प्रयास करेंगे। आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके अवश्य बता सकते हैं। साथ ही चैनल पर नए हो तो आप इसे सब्सक्राइब अवश्य कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, अन्य लोगों तक शेयर करें। मिलते हैं फिर किसी ऐसी ही रोचक वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।